आपने कायिक प्रजनन पढ़ लिया है। अब अति महत्वपूर्ण भाग यहाँ से प्रारंभ होता है। और आज जो हमारा टॉपिक है, आपको नोट्स व्हाट्सएप के द्वारा भेज दिए गए हैं। पेज नंबर नौ, उसको आप सामने रखिए। तो ये टॉपिक जो आज आपके सामने आ रहा है, वो टॉपिक है अलैंगिक जनन एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन। और अलैंगिक जनन जैसे नाम से ही आपको क्लियर हो रहा है, अलैंगिक अलैंगिक यानी इसमें लिंग नहीं है, इसमें नर और मादा से मतलब नहीं है। इसमें केवल किसी भी एक जनक से संतानें आगे को उत्पन्न होती हैं और केवल एक जनक की आवश्यकता होती है। और दूसरी जो महत्वपूर्ण बात है वो ये ध्यान रखनी है कि इस प्रकार के जनन में केवल सूत्री विभाजन ही होता है। और तीसरी भाग महत्वपूर्ण बात है जो पहले भी चर्चा हुई है कि जो संतानें हैं वो आकारिकी में और आनुवंशिकी में वो अपने जनकों के समान होंगी। जिस जिस मदर से वो संतानें आएँगी वो संतानें पूर्ण रूप से आकारिकी आनुवंशिकी में वो अपने जनक जैसी होंगी और इसी को हम कहते हैं कि वो क्लोन होंगी। और अगला पॉइंट महत्वपूर्ण इसमें अलैंगिक जनन में से निषेचन नहीं होता है। और जो अलैंगिक जनन है वो दोनों प्रकार के जीवों में मिलता है, चाहे एक बीजपत्री सॉरी एक कोशिकी जीव हो या वो बहुकोशिकी जीव हो। तो दोनों प्रकार के जीव, कुछ जीव जो सूक्ष्म होते हैं एक कोशिकीय होते हैं, और जो बड़े जीव होते हैं आंख से दिखते हैं में आकार में बड़े होते हैं ज़्यादातर, तो उनको बहुकोशिकी जीव कहते हैं। तो दोनों में यूनिसेलुलर में एक कोशिकी जीव में और बहुकोशिकी जीव में भी अलैंगिक जनन पाया जाता है। अलैंगिक जनन कई प्रकार का होता है। अब प्रत्येक प्रकार को आपने यहाँ से समझना है कि किस प्रकार से एक जीव अलैंगिक रूप से अपनी संतानें उत्पन्न करता है, क्या कंडीशंस होती हैं, कौन-कौन सी विधियां हैं, जो प्रमुख विधियां हैं उन पर हम यहाँ पर चर्चा करेंगे। तो अलैंगिक जनन के प्रकार में जो पहला हमारी विधि है, अलैंगिक जनन की जो पहली विधि है वो खंडन है, जिसको हम fragmentation बोलते हैं। और नाम से ही आपको लग रहा है खंडित होना, खंडन, टूटना। इसमें जो जीव का शरीर है अनेक भागों में टूट जाता है और प्रत्येक भाग जो है उनमें से एक नया जीव बना देगा।
उदाहरण के लिए स्पाइरोगायरा एक शैवाल होता है। स्पाइरोगायरा को हम लोग जैसे नदी में, गधेरों में जाते हैं हम लोग तो एक काई ऐसी होती है जिसको हाथ में लेते हैं हम तो सर करके नीचे को सरक जाती है वो। लसलसी होती है काफ़ी, हरे रंग की काई जो होती है, वो स्पाइरोगायरा है। तो उसमें जो उसका शरीर होता है कई भागों में टूट जाता है और प्रत्येक भाग जो है वो एक नया स्पाइरोगायरा बना देता है। और दूसरा एग्जाम्पल इसमें तारा मछली में भी खंडन पाया जाता है, fragmentation होता है। तारा मछली की को जो भुजा होती है वो टूट जाती है और टूटने के बाद जो है वो अलग से एक नई तारामीन, तारा मछली को बना देता है। तो इस प्रकार से जीवों में ऐसा प्रजनन है जिसमें उनके शरीर कई भागों में टूट जाता है और प्रत्येक टूटा हुआ भाग जो है वो नया एक जीव बना देता है, जो अपने जनक के समान है, जो अपनी माता या पिता के समान है। और चित्र में आपको जो नोट्स भेजे गए हैं उसमें तारामीन के एक भाग के अलग होने के बाद किस प्रकार से तारामीन बनती है, ए बी सी, पहले चित्र ए में तारामीन बनाई गई है, बी में उसका एक भाग दिखाया गया जो उससे अलग हो गया, और सी में उस टुकड़े से फिर वो तारामीन बन गई है, स्टार फिश बन गई है। तो ये खंडन विधि है। दूसरी विधि देखिए आप इसमें नोट्स को सामने रखा करिए, जिस समय मैं आज आपको समझाता हूँ तो वो नोट्स वाला पन्ना पेज नंबर नौ आपको शुरू में ही बताता हूँ मैं, उसको आप सामने रख लीजिए, ऑडियो आपका चलता रहेगा। दूसरी जो विधि है ये binary fission है, द्विखंडन, नाम से ही है द्विखंडन, दो भागों में टूटना। एक कोश की जीव में ज़्यादातर होती है, तो एक कोश की जीव जो होते हैं वो दो भागों में बढ़ जाते हैं और प्रत्येक भाग जो है वो एक नई कोशिका बना देता है। तो इस प्रकार से द्विखंडन में एक कोशिका से दो कोशिकाएं बनती हैं, जैसे आपके अमीबा में है, पैरामीशियम में है, इन जीवों में ये द्विखंडन की विधि पाई जाती है। बहुत सरल विधि होती है। चित्र में मैं आपको समझाने की कोशिश की है, नोट्स में देखिए, ए चित्र है अमीबा बना रखा है, बी में आप देख रहे होंगे हल्की सी खांच बन गई है और उसके एक किनारे पर और दूसरे किनारे, दोनों जगह में खांचें बन गई हैं और बीच में जो केंद्रक है वो भी दो भागों में बंटने लग गया है। सी में आपने देखा खांचें काफ़ी गहरी हो गई, केंद्रक बढ़ चुके हैं, और डी में जो है दो अलग अलग अमीबा, पुत्री अमीबा बन चुके हैं। जो मात्र अमीबा था वो द्विखंडन की विधि द्वारा पुत्री अमीबा में बढ़ चुका है, तो इसको द्विखंडन कहा जाता है, जो अमीबा में बहुत सामान्य पाए, सामान्य रूप से पाया जाता है। इसके बाद जो अलैंगिक जनन का अगला प्रकार है जिसको सी में आपको दिया गया है, वो सिस्टीकरण, सिस्टीकरण या encystment भी बोलते हैं। इसमें क्या होता है कि जब प्रतिकूल परिस्थितियां हों, एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, हम जब शैवालों के बारे में या अन्य सूक्ष्म जीवों के बारे में पढ़ते हैं तो हमको दो शब्द बड़े अच्छे ढंग से समझ लेने होते हैं। एक तो अनुकूल परिस्थितियाँ और दूसरी प्रतिकूल परिस्थितियाँ। अनुकूल परिस्थिति का मतलब होता है जब सब कुछ है, जो चाहिए हमको वो मौजूद है। और प्रतिकूल परिस्थिति का मतलब है कि हमको खाने के लिए, रहने के लिए, पहनने के लिए या अन्य कोई हमारी आवश्यकता वो पूरी नहीं हो पाती, खतरा होता है। ये प्रतिकूल परिस्थिति है। जैसे मैं कहूँ अमीबा, अगर बढ़िया पानी पानी में पाया जाता है अमीबा, सुंदर पानी है, खूब पानी भरा हुआ है, बढ़िया हो रहा है अमीबा का, आनंद हो रहा है, भोजन भी मिल रहा है उसको उस पानी में, रहने के भी स्थान बढ़िया हो रहा है। ये उसकी अमीबा के लिए अनुकूल परिस्थिति हुई। प्रतिकूल परिस्थिति क्या हुई? अब अमीबा है, वो बेचारे को पानी सूखने लग गया है, उसका भोजन भी उसमें समाप्त हो गया है, अब अमीबा का जीवन अस्तित्व खतरे में पड़ने लग गया। इस परिस्थिति को प्रतिकूल परिस्थिति कहते हैं। ये दो शब्दों का बहुत प्रयोग होता है, फेवरेबल कंडीशन, अनफेवरेबल कंडीशन। तो सिस्टीकरण जो अगला अलैंगिक जनन का प्रकार है उसके बारे में आपको बताना चाहूँगा। प्रतिकूल परिस्थितियों में जब पानी की कमी हो जाती है, अमीबा अन्य कंडीशन से सूखे की कंडीशन आने लगती है, तो अमीबा क्या करता है, अपने चारों अपने कूटपादों को अंदर डाल लेता है। पहले वो अमीबा चलता है कूटपादों से, आपको पता है, तो फटाक से अपने कूटपादों को पहले अंदर डालता है और अंदर डालने के बाद अपने चारों ओर एक मोटा आवरण बना लेता है। वो एक परत का श्रावण करके, विभिन्न प्रकार के रसायनों का वो श्रावण करके एक अपने चारों ओर एक परत बना लेता है और वो परत, मोटी परत को हम सिस्ट कहते हैं। सिस्टीकरण है ना नाम, तो सिस्ट कहते हैं उस परत को। और ये आवरण बनने की जो प्रक्रिया होती है उसको सिस्टीकरण कहा जाता है। सिस्ट बनने की प्रक्रिया उसको सिस्टीकरण कहा जाता है। और होता क्या है, अमीबा इसके अंदर पड़े रहता है। जब इसके अंदर पड़े रहता है तो उस समय यह क्या करता है, इसका केंद्रक अंदर विभाजित होते रहता है। केंद्रक है अमीबा में और वो बाहर से परत बन गई है, लेकिन वो अंदर जो केंद्रक था वो विभाजित कई भागों में विभाजित होते रहता है। अब जब विभाजित होते रहता है तो अब मान लीजिए प्रतिकूल परिस्थितियां हैं, अभी सूखा है बाहर, अब अमीबा को अनुकूल परिस्थिति मिल गई, पानी बरस गया, जो भी उसको दिक्कत थी वो खत्म हो गई। तो इसमें क्या होता है, वो सिस्ट बाहर की जो सिस्ट होती है, बाहर का जो आवरण होता है वो धीरे धीरे समाप्त हो जाता है, गल जाता है वो। अब होता क्या है, ज्यों ही वो बाहर का आवरण समाप्त होता है, तो बाहर का आवरण ज्यों ही समाप्त होता है तो ये क्या करता है कि उसके अमीबा जो चारों तरफ जो परत थी वो बहुत से अमीबा उसके अंदर से बाहर को निकलने लगते हैं।
तो।
क्यों? क्योंकि सब अपने बाहर से एक परत बना लेते हैं और वो केंद्रक विभाजित हो ही गया था और एक अमीबा से कई अमीबा फिर बाद में बाहर निकलते हैं। तो इस प्रकार से इस प्रक्रिया को बोलते हैं सिस्टीकरण या encystment, जो अमीबा में बहुत।